पांच बड़े प्लेयर्स का यहाँ पर इंडिया का जो कैंप लगने वाला कबड्डी का, उसमें नाम नहीं आया, जिसमें अजय ठाकुर, रोहित अक्खी, फिर ब्रजेश चौधरी जो कि नेशनल्स के टॉप स्कोरर थे, डिफेंस में सबसे ज़्यादा पॉइंट लिए थे, उसके अलावा संदीप ढुल और सचिन तंवर जैसे प्लेयर्स का कैंप में नाम नहीं है अब की बार इंडिया कैंप में। क्यों नहीं है उसके ऊपर बात करेंगे। साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन कितने प्लेयर सेलेक्ट हुए हैं, कित, कितने स्टेट से हुए हैं और हर स्टेट से कितने प्लेयर लिए गए। नाम सारों को मैं नहीं लूंगा कि कौन कौन प्लेयर सेलेक्ट हुए हैं, क्योंकि ज़्यादातर लिस्ट निकल चुकी है, पेजेस पे आप देख सकते हो, नाम वगैरह पढ़ लोगे, आइडिया मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ किन स्टेट से, कितने स्टेट से कितने प्लेयर लिए गए हैं। अभी यदि बात करें तो नियरली नियरली सत्रह टीमों से प्लेयर उठाए गए हैं जो नेशनल्स में अब की बार जो पार्टिसिपेट की थी उसमें। उसमें पहली टीम यहाँ बिहार से दो दो प्लेयर उठाए हैं, चंडीगढ़ से यहाँ पर दो प्लेयर उठाए हैं, गोवा से दो उठाए हैं, हरियाणा से तीन उठाए हैं, हिमाचल से दो, कर्नाटका से एक, केरला से एक, एमपी से एक, फिर महाराष्ट्र से पाँच, पंजाब से एक, रेलवे से पाँच, राजस्थान से दो, सर्विसेज से पाँच, तमिलनाडु से एक, तेलंगाना से एक, यूपी से तीन और विदर्भा से एक। तो ये टोटल लिस्ट अड़तीस प्लेयर हैं जो कैंप के लिए उठाए गए। अभी बात करते हैं कि ये तो ठीक है, ये उठाए उठाए किस बेस पे। देखिए अब की बार जो नेशनल्स हुआ था, जो लास्ट नेशनल था जिसमें यहाँ पर रेलवे जीती थी सर्विसेज के साथ मैच था जिसका, तो वहाँ पर ये लगा लीजिए कि नेशनल में जो टॉप स्कोरर थे हर टीम के, उसके बेस के ऊपर सभी प्लेयर्स को उठाया गया। अभी कुछ प्लेयर्स ऐसे भी हैं, एक दो प्लेयर जो टॉप स्कोरर होने के बावजूद भी नहीं उठाए गए, जैसे राजस्थान के यहाँ पर ब्रजेश चौधरी हो गए, जो कि यहाँ पर राजस्थान के अंदर की टीम के अंदर थे और टॉप स्कोरर थे नेशनल के सबसे ज़्यादा पॉइंट लेने वाले, फिर भी उनका इंडिया कैंप में नाम नहीं आया है। उसके अलावा अजय ठाकुर हो गए। अजय ठाकुर यहाँ पर इसलिए नहीं ले गए क्योंकि वो उनकी हिमाचल प्रदेश की टीम इतना अच्छा मैच जीत के इतना ऊपर नहीं आ पाई और वो इतना स्कोर नहीं कर पाए थे टीम के लिए, तो हिमाचल प्रदेश से अजय ठाकुर को यहाँ पर कैंप के लिए सिलेक्ट नहीं किया। फिर बात करते हैं सचिन तंवर की, और सचिन तंवर यहाँ पर इसलिए नहीं क्योंकि सचिन तंवर अब की बार इस नेशनल में खेले ही नहीं थे, तो कैंप में नाम आना भी ऑब्वियसली नहीं होना चाहिए, नाम आता भी नहीं। अभी बात करते हैं यहाँ पर रोहित अक्खी की, रोहित अक्खी और संदीप ढुल की, तो ये दोनों भी प्लेयर भी I think दोनों नहीं खेले थे इस नेशनल में, इसलिए इन दोनों का नाम नहीं है, क्योंकि बहुत से लोग पूछ रहे थे भाई ये दो इतने बड़े प्लेयर्स हैं, पाँच चार इनका नाम भी नहीं है इंडिया कैंप में भी नहीं, क्योंकि फाइनल लिस्ट नहीं है। फाइनल लिस्ट बारह प्लेयर की बनेगी जो कि प्रो के बाद बनेगी I think. अड़तीस में से बारह प्लेयर छटेंगे, छब्बीस प्लेयर बाहर होंगे अभी भी, जो बारह टीम बारह प्लेयर खेलने जाएंगे, वो खेलने जाएंगे, वो अभी डिपेंड करेगा इनका परफॉर्मेंस के हिसाब से, पीकेएल के अंदर भी देखा जाएगा I think, उसके बाद भी ये डिसाइड करेगी मैनेजमेंट कैसे किस प्लेयर को लेके जाना है। तो ये रीज़न था पांच प्लेयर हैं इन बड़े प्लेयर्स को ना लेने का। और अभी बाकी कौन कौन सेलेक्ट हुए हैं वो तो आप, मैं एक पोस्ट डाल दूंगा जिसमें सारे नाम हैं, क्योंकि जानते होगे अब ज़्यादातर प्लेयर्स को। और राजस्थान से भी अब की बार दो ही प्लेयर सेलेक्ट किए गए हैं, क्योंकि सेमीफाइनल में पहुंची हैं, सेमीफाइनल और फाइनल में पहुंचने वाली हर टीम से पांच पांच प्लेयर उठाए हैं, लेकिन बस एक राजस्थान जहाँ से दो प्लेयर उठाए। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना।